नतीजों की और खबरों वाले शेयर्स की। मुंबई स्टूडियो से शरद हमारे साथ मौजूद है पूरा अपडेट लेकर। शरद, गुड मॉर्निंग। बताइए कल बाजार बंद होने के बाद कौन कौन से नतीजे आए?
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले ऑफ कोर्स आपके जो ट्रेन रिलेटेड stocks हैं, रेलवेज़ के वैगन्स, उनके नंबर्स है बहुत स्ट्रॉन्ग आए हैं। Texmaco Rail की बात करें तो आंकड़े में रेवेन्यू में लगभग 40 परसेंट का जो है ग्रोथ देखने मिला है और ओवरऑल मार्जिन्स में भी देखें तो ऑलमोस्ट दो दो सौ दो बेसिस पॉइंट्स का जो है ग्रोथ आया, बीस बेसिस पॉइंट्स का। जुपिटर वैगन्स की बात करें तो शानदार नतीजे आए हैं। मुनाफे में जो है लगभग 80 परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो हम देख रहे हैं कि इस थीम में ऑर्डर्स तो पिकअप कर ही रहे हैं। बजट में भी एक अच्छी अनाउंसमेंट आई थी रेलवेज़ को लेके, क्योंकि वो चालीस हज़ार वंदे भारत ट्रेन्स को जो है वो कन्वर्ट करने वाले हैं, तो इन stocks में भी तेज़ी देखने मिली थी। Indian hotels seasonally very strong quarter होता है और यहाँ पे देखें तो आंकड़े भी बहुत अच्छे आए हैं और अनुमान से बेहतर आए हैं। 180 बेसिस पॉइंट्स का तो मार्जिन्स में भी इंप्रूवमेंट आया है। स्पेंसर्स रिटेल जो है स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन याद रखिए बहुत क्वार्टर्स के बाद पहली बार कंपनी ने जो है एबिटडा प्रॉफिट लाया है 18 करोड़ का। इस स्टॉक में तेज़ी भी देखने मिली थी और आज भी इस स्टॉक में मोमेंटम देखने मिल सकता है। ग्रीन प्लाई इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो लार्जली टॉप लाइन जो है बहुत स्ट्रॉन्ग आया, 45 percent year on year basis पे ग्रोथ देखने मिला और ओवरऑल अनुमान से बेहतर नतीजे देखने मिले। तो ये तो हमने स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स बता दिए, लेकिन याद रखिए दो अर्निंग्स है जो वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं। एक है गोदरेज एग्रोवेट का, यहाँ पे जो है थोड़ी सी आप कह सकते हैं नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने मिली है, बट रेवेन्यू जो है लगभग सपाट रहा है। वही अगर Mphasis की बात करें तो सीक्वेंशियली जो आईटी कंपनी है इनके नतीजे ख़राब देखने मिले हैं, मार्जिन्स में भी गिरावट आया लगभग 57 बेसिस पॉइंट्स का। लार्जली कहेंगे कि आपको मिड कैप स्पेस में जो है अच्छे अर्निंग्स देखने मिले हैं, बट कुछ कुछ नाम हैं स्पेशली आईटी और कंजम्पशन पैक में जहाँ पे वीक सेट ऑफ नंबर्स आए हैं।
ठीक है, तो ये कुछ नतीजे थे कल, क्योंकि बजट भी था तो ऐसे में बहुत सारे इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स भी आए थे जिस पर कि हम फोकस नहीं कर पाए, लेकिन उन नंबर्स पर और बाजार बंद होने के बाद भी काफ़ी सारे नंबर्स आए, नतीजों पर आज हम फोकस करेंगे। शरद, इसके अलावा खबरों वाले शेयर्स भी बताइए।
जी बिल्कुल पूजा, खबरों वाले शेयर्स के पहले मैं बता दूं कि जो हमारे जनवरी महीने के सेल्स थे तो उसका एक इंपॉर्टेंट बोर्ड हम दिखा देते हैं प्रोड्यूसर साहब, जहां पे अबव एस्टिमेट्स की अगर बात करें Auto Stocks की तो जनवरी के जो ऑटो सेल्स हुए वहाँ पे एम एन एम, टाटा मोटर्स के पैसेंजर व्हीकल, आयशर मोटर्स के रॉयल एनफील्ड और टी वी एस मोटर, इनके जो है आप कह सकते हैं अबव एस्टिमेट्स जनवरी के आंकड़े देखने मिले। वही बिलो एस्टिमेट्स में टाटा मोटर सीवी, एस्कॉर्ट्स, आयशर मोटर्स और अशोक लीलैंड देखने मिले हैं। खबरों वाले शेयर्स में Paytm का कॉन कॉल हुआ था, अब उस पर बारे में भी बात कर लेते हैं। जहाँ पे Paytm की कॉन कॉल की अगर बात करें तो ओवरऑल जो है साढ़े तीन बजे के बाद यहाँ पे उन्होंने कहा कि वो Paytm पेमेंट्स बैंक के साथ काम नहीं करेंगे और जितने भी ट्रांजैक्शन होने वाले हैं अब वो जो है थर्ड पार्टी यानी कि आप कह सकते हैं बैंक्स के साथ जो है करार करेंगे और ओवरऑल अर्ली मार्च तक, मार्च की शुरुआत तक जो है पूरी ऑपरेशंस नॉर्मल हो जाएंगी। हालांकि एक्सपेक्टेड है कि डाउनग्रेड्स आज भी आ सकता है ब्रोकरेजेस से। PB फिनटेक कल एक इंपॉर्टेंट ब्लॉक डील हुआ था जहां पे लगभग पाँच परसेंट स्टेक से ज़्यादा का मूवमेंट देखने मिला था, जहां पे टेमासेक होल्डिंग्स बड़ी प्राइवेट इक्विटी प्लेयर है वो कम्प्लीटली एग्जिट कर दिया। लगभग 2400 करोड़ का ये डील था और जो अब्जॉर्प्शन आया है वो कैपिटल ग्रुप करके जो बड़े फंड्स हैं यूएस के उन्होंने अब्जॉर्ब किया है। टीवीएस मोटर और ईवी रिलेटेड Auto Stocks में थोड़ी आज सेलिंग देखने मिल सकती है क्योंकि गवर्नमेंट ने जो फेम एलोकेशन होती है ईवी, ईवी की फेम एलोकेशन सब्सिडी उसको जो है 44% से कट कर दिया है, लगभग 2671 करोड़ कर दिया है एफ आई ट्वेंटी फाइव के लिए। और ये ऑलरेडी जो थी बाज़ार में बात चली रही थी कि ये सब्सिडी की कट होने वाली है, तो इम्पॉर्टेंट होगा कि डिमांड कैसे दिखता है मार्च, फरवरी और मार्च के महीने में ईवी को लेके, स्पेशली जो टू व्हीलर सेगमेंट है उसको लेके, क्योंकि पैसेंजर व्हीकल में अडॉप्शन जो है ऑलरेडी अच्छे से स्टार्ट होने लगा है। NMDC की सेल्स की अपडेट की बात करें तो उन्नीस परसेंट ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ आया है और स्ट्रॉन्ग मोमेंटम देखने मिल सकता है। इजी ट्रिप प्लानर्स का भी एक इंपॉर्टेंट क्यूआईपी इशू का बोर्ड मीट है, अब ये फिफ्थ, सिक्स्थ फरवरी को है। और आखिर में बात करूंगा प्राइम फोकस की, यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग अपडेट आया है। इनका मार्केट कैप तो लगभग चार हज़ार, चार हज़ार पाँच सौ करोड़ के बीच है, लेकिन ये राइट्स इशू भी रेस करना चाहते हैं चार हज़ार करोड़ का ऑलमोस्ट, और इसका जो इशू प्राइस रखा है नब्बे रुपये प्रति शेयर का रखा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि ये जो एक्सचेंजेस में उन्होंने कहा है, ये पूरा जो इतनी बड़ी अमाउंट है, इस पर कंपनी क्या करती है आगे जाते हुए।
बिल्कुल, तो ये कुछ खबरों वाले शेयर्स हैं, इस पर आज फोकस रहेगा। साथ ही ऑटो कंपनियों के बिक्री के आंकड़े भी आए हैं, वहां पर भी हमारी नजर रहेगी। हमने आपको बताया कि कौन कौन से नंबर्स अच्छे थे, कहां पर कमजोरी देखने को मिली, ये सब भी हमने आपको बताया और नतीजों पर तो फोकस।